Sample question paper three चल रहा था, आज डी सेक्शन करेंगे। डी सेक्शन का पहली वाला जो क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है the side of triangular park are five metre, seven metre and eight metre respectively. Find the cost of levelling the park at the rate of rupees ten per metre square. कोई पार्क है जो ट्रायंगुलर मतलब ट्रायंगल का जैसा है, इसमें फाइव मीटर एक ठो साइड है, एक ठो सेवन मीटर है, एक ठो एट मीटर है। तो इसको लेवलिंग करना है, मतलब ऊंचा नीचा है, इसको लेवलिंग करना है। तो इसके लिए पर स्क्वायर मीटर में दस रुपया करके खर्चा होगा, तो कितना खर्चा होगा बोल रहा है। तो एरिया ही, इसका एरिया निकालना है, तो एरिया निकालना है तो एरिया क्या है, कैसे आ जाएगा, हेरोन्स फार्मूला से आ जाएगा five plus eight plus seven by two आ रहा है कितना, ये फाइव और बारह बीस, तो टेन हो गया एस। तो एरिया कितना आ जाएगा, area equal to root over S, S minus A, S minus B, S minus C. तो ten, ten minus five, ten minus seven, ten minus eight, root over ten, इधर हो गया फाइव, इधर हो गया थ्री, इधर हो गया टू। इसको अगर फाइव इंटू टू करेंगे तो five into two into three into two, तो यहाँ से दो फाइव है, एक फाइव निकल जाएगा, दो टू है, एक टू निकल जाएगा और बाकी थ्री अंदर में ही पड़ा रहेगा। तो दस रूट थ्री हो गया इसका आ, मीटर, मीटर स्क्वायर एरिया। ठीक है, तो यहाँ पर रूट थ्री का वैल्यू दे दिया, यहाँ पुट कर देते हैं वन पॉइंट सेवन थ्री, तो ये करने से सेवन पॉइंट थ्री मीटर स्क्वायर आ जाएगा। एक मीटर में खर्चा कितना बोल रहा है, टेन रुपया, तो इतने के लिए माने इसके लिए कॉस्ट कितना आ जाएगा, टेन रुपया बोला था, आ, हाँ ठीक है। तो cost equal to total cost लिख दीजिए, total cost seventeen point three into ten, तो रुपीज़ ये आ जाएगा one three one seven three rupees. तो इतना आपका खर्चा पड़ेगा लेवलिंग करने के लिए। ठीक है, अच्छा चलो नेक्स्ट और मैं बोल रहा है the water of industry is store in a hemispherical tank of internal diameter इतना। ठीक है, कोई हेमिस्फेरिकल आपका टैंक है ऐसे, तो इसका बोल दिया डायमीटर बोल दिया, तो रेडियस कितना, डायमीटर बोल दिया चौदह, तो आर हो जाएगा seven. Tank contain forty kilometre kilolitre of water, Water is pumped into the tank to full the full capacity, calculate the volume of water pumped into the tank. अच्छा, यहाँ पर ऑलरेडी 40 किलोलीटर पानी है, ठीक है, तो और कितना लगेगा ये फुल अगर करेंगे, ये इसको फुल करेंगे तो कितना पानी लगेगा वो पूछ रहा है। तो पहले इसका वॉल्यूम निकाल लेते हैं, पूरा हमें आपका स्पेयर का वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, two by three pi r cube, two by three into ये ट्वेंटी टू बाई सेवन हो गया, यहाँ पर पाई का कुछ वैल्यू दिया नहीं, और ये seven into seven into seven, तो काटने के बाद ये आ रहा है, इधर कितना आ रहा है फोर्टी फोर, और ये फोर्टी फोर इधर हो रहा है फोर्टी नाइन, चार छः तीन सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, चार छत्तीस तीन तो सोलह, हाँ ठीक है। तो इधर पंद्रह हो गया, इधर हो गया दस ग्यारह दो, two one five six by three इतना मीटर क्यूब, मीटर नहीं कितना था ये, हाँ मीटर ही था, मीटर क्यूब। तो इसको पॉइंट में ले लेते हैं, तीन सौ इक्कीस, एक बार गया, थ्री आया, टू सिक्स, तीन, तीन आठ चौबीस, एट हो गया, ट्वेंटी फोर, टू पॉइंट दे दिया, जीरो, तीन छः अठारह, दो, फिर छः मतलब सेवन आ जाएगा। तो ये आ रहा है seven one eight point six seven इतना मीटर क्यूब। तो इसको अगर किलो, किलोलीटर में लेंगे तो आ जाएगा कितना, इतना किलोलीटर है, ठीक है। तो इतना किलोलीटर आपका, सॉरी गलत लिख दिया, seven one eight point six seven इतना किलोलीटर। तो पहले ऑलरेडी चालीस किलोलीटर पानी था, तो यहाँ से इतना खाली, ये टोटल कैपेसिटी है, तो चालीस इससे निकाल देंगे तो बाकी, माने बाकी जो बोल रहा है calculate the volume of water pump into the tank, माने बाकी जो फुल करना था उसके लिए कितना पानी चाहिए वही पूछ रहा है। तो बाकी मतलब ये लिख देते हैं water equal to water, water equal to ये seven one eight point six seven minus forty इतना लीटर। तो कितना आ जाएगा, ये सिक्सटी सेवन आ गया, इधर चालीस मतलब एट हो गया, और इधर छः सात हो गया, सिक्स। तो इतना किलो लीटर पानी अभी पेंडिंग है जो पंप करके उठाना है, ठीक है।
अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। थर्टी थ्री में बोल रहा है ए ये दे दिया, बी ए दे दिया और इसका वैल्यू पूछा है, तो ए इक्वल टू जो है फाइव रूट टू दे दिया, रूट फाइव माइनस टू, इसको रैशनलाइज कर लेते हैं, उल्टा साइन दे के ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये होल स्क्वायर हो जाएगा, मैंने रूट फाइव प्लस टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर रहा है तो ये माइनस हो गया और एक तो प्लस आ जाएगा। नीचे वाला A square minus B square, A plus B A minus B, तो A square minus B square हो जाएगा ये वाला, तो आ जाएगा five minus two, root five square minus two square, ठीक है। और ये वाला A plus B whole square formula में हो जाएगा तो five plus two root ten plus two हो गया, तो ये हो गया सेवन प्लस टू रूट से टेन बाई थ्री, ये एक तो हो गया। और दूसरा जो है बी इक्वल टू ये आ जाएगा कितना, ऐसे ही करना है आपको रेशनलाइज करने के बाद ये वाला यहाँ पर माइनस हो जाएगा, बाकी सेम रहेगा, seven minus two root ten, ठीक है। तो अभी ये जो पोर्शन दिया है इसमें देखिए क्या करना है। अच्छा यहाँ से पहले एक बार ए बी का वैल्यू निकाल लेते हैं, यहाँ से ए इंटू बी, तो ए इंटू ये root five plus root two by root five minus root two into root five minus root two by root five plus root two, तो ये दोनों कट जाएगा, ये ये कट जाएगा, ये ये कट जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पर जो है दिया ये वाला करते हैं, यहाँ से अगर एक ठो और निकाल लेंगे A plus B equal to क्या होगा वो निकाल लेते हैं, ये दोनों का plus two root ten by three plus seven root two root two two root ten by three, तो इसको क्या आ रहा है देखिए थ्री एल सी एम हो गया seven plus two root ten plus seven minus two root seven, ये कट जाएगा, ये चौदह हो गया बाई थ्री, तो ए प्लस बी का वैल्यू ये वाला आया, ठीक है। अभी जो वैल्यू निकालने वाला है वो निकालते हैं ये वाला, यहाँ पर निकाल रहा है A plus B A square plus A B plus B square, और यहाँ पर A square minus A B plus B square. देखिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं, A square plus two A B plus B square लिखते हैं, माइनस ए बी लिखते हैं, ये दोनों माइनस करने से ए बी आ जाएगा, तो ये जस्ट हम लोग लिखे होल स्क्वायर करने के लिए। यहाँ पर भी सेम चीज़ लिखते हैं two A B plus B square minus three A B, तो देखिए ये दोनों माइनस करने से माइनस ए बी आ जाएगा, ये दोनों माइनस करने से प्लस ए बी आ जाएगा। ये पोर्शन में क्या हो रहा है, ए प्लस बी इसका होल स्क्वायर हो रहा है और ए बी आ रहा है, और ये भी सेम चीज़ ए प्लस बी इसका होल स्क्वायर हो रहा है माइनस थ्री ए बी आ रहा है। तो अभी वहाँ पर वैल्यू है हम लोगों के पास, ये चौदह बाई तीन इसका वैल्यू, तो लिखते हैं चौदह बाई तीन इसका होल स्क्वायर माइनस इसका वैल्यू क्या था वन, ये भी चौदह बाई तीन इसका whole square minus three into one और यहाँ पर वन इंटू वन, तो यहाँ पर आ रहा है कितना, ये आपका आ गया चौदह मतलब वन नाइन सिक्स हो गया माइनस बाई नाइन माइनस वन, और इधर हो रहा है one nine six by three, इधर थ्री हो गया। तो यहाँ पर एल सी एम नाइन करते हैं, one nine six minus nine और इधर वन नाइन सिक्स माइनस तीन तीन नौ तीन नौ सतास ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, और इधर नाइन नाइन कट गया, तो इधर आ रहा है कितना वन एट, ये नाइन माइनस करने से आपका थ्री, तो मैंने थ्री मतलब हो गया एट्टी सेवन, और इधर आ रहा है, अ, नाइन करने से नाइन हो, अ, इधर नाइन हो रहा है, इधर थ्री मतलब हो गया सिक्स वन, तो ये वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। अ, इसमें बोल रहा है the following table is given life time of four hundred neon bulb lamp, ठीक है। अच्छा यहाँ पर इंफॉर्मेशन नीचे दे दिया, ठीक है, सॉरी, ये थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं। अच्छा यहाँ पर नियॉन बल्ब का जो है उसका लाइफ टाइम दे दिया, मतलब, अ, लाइफ टाइम, अ, माने ये जो आवर्स है, मतलब चौदह बल्ब का थ्री हंड्रेड से फोर्टी आवर चलता है, फोर हंड्रेड आवर चलता है। फिर ये फिफ्टी सिक्स जो है ये फोर हंड्रेड से फाइव हंड्रेड आवर तक चलता है, इस टाइप का इसका लाइफ दे दिया। तो बोले represent, the, represent the given information with help of histogram. Histogram इसको हिस्ट, माने ये हिस्टोग्राम, माने इसका हिस्टोग्राम बनाना है। तो चलो करते हैं। ये नीचे में एक ठो लाइन आ गया, यहाँ पर आ गया, तो ये एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ये ओरिजिन हो गया। यहाँ पर पहले बोले थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड यहाँ पर अगर करते हैं थ्री हंड्रेड से करेंगे तो, अ, हम लोगों को यहाँ पर जिग जैग करना है, तो हम लोग थ्री हंड्रेड से ही कर रहे हैं। थ्री हंड्रेड यहाँ पर कर रहे हैं, फिर फोर हंड्रेड, Five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred, thousand, thousand तक ही है। तो यहाँ पर ही रहने दीजिए और यहाँ जिग जग कर देते हैं क्योंकि यहाँ हम लोग जीरो से हंड्रेड, टू हंड्रेड ये लिया नहीं, ठीक है। तो ये वाला आ गया आपका। हाँ, लिख दीजिए यहाँ पर आवर्स बोल के लिख दीजिए। और यहाँ पर जो है ये फ्रीक्वेंसी इधर रहता है, तो यहाँ पर मैक्सिमम कितना है, एट्टी सिक्स, एट्टी सेवेंटी फोर, हाँ एट्टी सिक्स मैक्सिमम है। तो नब्बे तक कर देते हैं, तो दस दस करके इसको भाग कर देते हैं। तो ये पहले दस कर देते हैं, फिर बीस, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, फिर नाइन्टी, फिर हंड्रेड। अच्छा, यहाँ पर पहले जो है थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड ये चौदह वाला है। तो यहाँ पर आपको ग्राफ पेपर में करने से ठीक रहता। तो यहाँ चौदह मोटा मोटी आपका यहाँ पर आएगा इस पॉइंट में। तो ग्राफ में जब करेंगे तब आपका ग्राफ पेपर में करेंगे तब वो तो पॉइंट आपको मैंने पता ही चल जाएगा कैसे क्या आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है पोर्शन यहाँ तक ही आएगा, यहाँ तक आएगा, ऐसे आ जाएगा, ठीक है। फिर बोल रहा है ये फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स कहाँ पर पड़ेगा, यहाँ पर कहीं पड़ेगा, यहाँ पर, ठीक है। तो ये फिफ्टी सिक्स आ गया, ठीक है। फिर सिक्सटी, सिक्सटी कहाँ पर पड़ रहा है, ये वाला पूरा, तो थोड़ा सा ऊपर में यहाँ पर सिक्सटी आ जाएगा। ये मेरा तो ये इक्वल ले, माने ये जो चौड़ाई है ये इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो ग्राफ पेपर में जब करेंगे तब तो आप फाइव पकड़ के, फाइव यूनिट पकड़ के चलेंगे तो ये सब से सेम सेम हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> अच्छा, फिर एट्टी सिक्स, एट्टी सिक्स कहाँ पर है, यहाँ पर, यहाँ पर कहीं आएगा, तो एट्टी सिक्स यहाँ पर कहीं आएगा, ये हम लोगों का ये अलग-अलग हो रहा है, ये सेम होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर हम मैनुअल कर रहे हैं इसीलिए इधर उधर हो रहा है, लेकिन ग्राफ पेपर में करेंगे तब ठीक हो जाएगा। अच्छा, ये वाला 86 हो गया, फिर आएगा 74, तो 74 कहाँ पर आ जाएगा, 74 मोटा मोटी यहाँ पर आएगा, तो ये आ जाएगा, ये 74 आ गया, ठीक है। फिर बोला है 62, तो 60 यहाँ पर है तो थोड़ा सा ऊपर, तो यहाँ पर कहीं आएगा 62, फिर आ जाएगा 84, 48, 48 आ जाएगा यहाँ पर कहीं, तो यहाँ पर कहीं आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिख, मैंने अलग से लिख दीजिएगा, ये 14, यहाँ पर 56, यहाँ पर 60, यहाँ पर 86, यहाँ पर 74, यहाँ पर 62 और यहाँ पर 48, ठीक है। तो ये आपका हिस्टोग्राम रेडी हो गया, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट क्या बोल रहा है देखते हैं। <clears throat> How many lamps have life time more than seven hours, seventy hours, seven hundred hours, seven hundred hours से ऊपर में, ऊपर में कितना माने लैम्प का लाइफ है ये पूछ रहा है। तो 700 के ऊपर कहाँ पर आ रहा है, ये 700 है, तो ये 3 ऐड हो जाएगा, तो आ जाएगा कितना देखिए, seven, seventy four, seventy four plus sixty two plus forty eight, इतना बल्ब का या लैम्प का, लाइफ टाइम 700 के ऊपर है। तो देखते हैं कितना हो रहा है, ये हो गया 4, इधर हो गया 1 6, तो 18 हो गया। तो इतना लैंप है जिसका life time, life, one seven hundred के, सेवन हंड्रेड आवर्स के ऊपर है, ठीक है। मतलब 700 के ऊपर जो है वो लेना है, मतलब 700 भी चलेगा, मतलब 700 से 800 तक इतना है, फिर 800 से 900 तक इतना है, और 900 से 1000 तक इतना है। तो ये सब ऐड करेंगे तो वो आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट, यहाँ पर बोल रहा है draw a histogram to represent the following group frequency, also draw frequency polygon. अच्छा तो पहले चार्ट निकाल लेते हैं एक बार।
पहले वाला जो ये एज बोल दिया तो ये क्लास भी बोल सकते हैं, एज भी बोल सकते हैं। तो फाइव से नाइन है, फिर नाइन से अच्छा यहाँ पर एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो ये चौदह से दस से चौदह दे दिया, फिर फिफ्टीन से नाइनटीन दे दिया, ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी नाइन, फिर ट्वेंटी थर्टी से दे दिया थर्टी फोर, फिर थर्टी फाइव से थर्टी नाइन। तो यहाँ एडजस्ट कर लेते हैं पहले। एडजस्टमेंट करने से क्या आ रहा है, ये जो टेन है या नाइन है इसको माइनस करेंगे, फिर दो से डिवाइडेड करेंगे तो आ जाएगा कितना, one by two equal to point five. तो यहाँ से आप ऐसे भी कर सकते हैं, ट्वेंटी से नाइनटीन का ऐड सकते हैं, मतलब कोई भी लोअर क्लास से पहले वाला का अपर क्लास माइनस करके दो से डिवाइडेड करना पड़ेगा, तो जो आएगा वो प्लस माइनस करना पड़ता है, मतलब इससे माइनस करना पड़ेगा, इसको प्लस करना पड़ेगा, तो एडजस्टमेंट हो जाएगा। तो इसके पॉइंट फाइव माइनस करने से फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा और ये नाइन पॉइंट फाइव आ जाएगा। फिर नाइन पॉइंट फाइव ये आ गया, इधर आ गया चौदह पॉइंट फाइव, फिर ये चौदह पॉइंट फाइव से नाइनटीन पॉइंट फाइव, फिर नाइनटीन पॉइंट फाइव से ये आ गया ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव, फिर ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव से ये ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, ये आ रहा है ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से थर्टी फोर पॉइंट फाइव, और ये आ रहा है thirty five four point five से थर्टी नाइन पॉइंट फाइव। तो ये एडजस्टमेंट हो गया। अभी इसका क्लास मार्क निकलता है, क्लास मार्क लगेगा तो बाद में भी निकल सकते हैं, तो ये पहले निकल लेने से ही ठीक रहेगा, बगल बगल में है। और यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी कितना हो गया, ये टेन दे दिया, फिर twenty four, twenty eight, thirty two, forty eight, fifty, अच्छा ये वाला ऊपर में थोड़ा सा लिख देते हैं थर्टी टू, फिर फोर्टी एट, फिर फिफ्टी, ये थर्टी फाइव और ये ट्वेल्व। अच्छा यहाँ पर क्लास मार्क कर लेते हैं क्योंकि फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन जो है इसके लिए मिड पॉइंट चाहिए इन दोनों का। तो ये दोनों ऐड करने से कितना आ रहा है देखिए, नाइन पॉइंट फाइव और फोर पॉइंट फाइव, ये ज़ीरो हो गया, इधर हो गया चौदह। तो ये काटने से आपका दो से डिवाइडेड करेंगे तो सात आ जाएगा। तो ये वाला आ गया सात, फिर दोनों को करेंगे आएगा कितना, ये आपका हो गया चौदह, चौ, ये हो जाएगा चौदह और चौबीस, बारह आ जाएगा। तो पाँच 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 करके डिफरेंस हो रहा है, तो फाइव करके डिफरेंस होने से ये आ जाएगा। आ, इसको फाइव से मैं डिवाइड ये ऐड करेंगे सत्रह आ जाएगा, ये ट्वेंटी टू आ जाएगा, फिर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, फिर थर्टी टू, फिर थर्टी सेवन। ये आ गया एडजस्टमेंट क्लास है, ये आपका क्लास मार्क। तो अभी करते हैं, यहाँ पर क्लाप लेके आया तो यहाँ पहले देख लेते हैं कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात तो है, सात तो है, तो सात क्लास हमको सात सौ ग्राफ पेपर में ड्रॉ करेंगे। तो ये वाला यहाँ से करते हैं, ये एक ठो ले लेते हैं और यहाँ पर ये वाला ले लेते हैं, ये वाला ले लिया, ठीक है। तो पहले कहाँ से आ रहा है, ये वाला साढ़े चार से साढ़े नौ, तो साढ़े चार से साढ़े नौ ये जो पोर्शन है ये वाला है, ठीक है, ये वाला है, फिर ये वाला है, इस टाइप का। तो साढ़े नौ हो गया। बाकी क्या क्या है देख लेते हैं। साढ़े नौ हो गया, फिर साढ़े चौदह, साढ़े उन्नीस, साढ़े चौदह, साढ़े उन्नीस, फिर क्या था साढ़े उन्नीस के बाद चौबीस और उनतीस, ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव, फिर ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव, फिर थर्टी फोर पॉइंट फाइव, फिर twenty thirty nine point five, ये वाला, ठीक है। ये थर्टी नाइन पॉइंट फाइव में ख़त्म हुआ था, थर्टी नाइन पॉइंट फाइव में ख़त्म हो गया, ठीक है। अच्छा, इधर जो है ये फ्रीक्वेंसी ये वाला है तो मैक्सिमम फोर्टी एट है, तो फिफ्टी तक करने से हो जाएगा। तो एक एक घर को ये वाला पहले वाला दस करते हैं, ये बीस हो गया, ये तीस हो गया, ये चालीस हो गया, ये पचास हो गया। अच्छा, यहाँ का जो पहले वाला है वो हम लोगों को पता नहीं, इसीलिए आपको एक तो जिग जैग लाइन देना पड़ेगा। जब पहले तो हिस्टोग्राम कर लेते हैं, तो बोल रहे हैं सेवन, ये सेवन मतलब टेन, तो टेन है पहले वाला का, तो टेन है, यहाँ एक बार ये बगल में लिख लेते हैं तो ठीक, ठीक रहेगा। ये वाला कॉपी करके नीचे पेस्ट कर देते हैं, यहाँ पर लिख लिया तो ठीक रहेगा हम लोग को देखने में। देखिए यहाँ पर टेन है, तो पहले वाला टेन है, तो यहाँ से करते हैं ये टेन है, ये टेन हो गया। फिर दूसरा बोल रहा है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट कहाँ पर पड़ेगा, यहाँ पर, ये जो है दो घर नीचे, मोटा से दो घर नीचे तक, तो ये आ गया ट्वेंटी एट, ठीक है। फिर बोल रहा है कितना, थर्टी टू, थर्टी टू मतलब हो गया थर्टी टू, ये दो घर तक। फिर बोल दिया थर्टी टू के बाद फोर्टी एट, फोर्टी एट कहाँ पर पड़ रहा है, ये दो घर। फिर फिफ्टी, फिफ्टी यहाँ पर है। फिर बोला थर्टी फाइव, थर्टी फाइव कहाँ पर है, ये यहाँ पर, ये हो गया थर्टी फाइव, ठीक है। फिर ट्वेल्व, ट्वेल्व कहाँ पर है, यहाँ पर। तो ये हो गया आपका हिस्टोग्राम, ठीक है। यहाँ पर जो पहले बोला हिस्टोग्राम ड्रॉ करने के लिए, हिस्टोग्राम हो गया, ठीक है। अभी बोला है ऑल्सो ड्रॉ फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन, तो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन के लिए जो क्लास मार्क निकाले थे वो वाला लेना है। तो सात कहाँ पर आ जाएगा, मिडिल में आ जाएगा, ये वाला आपका सात है। तो यहाँ पर एक ठो पॉइंट आ गया, मतलब सब मिडिल वाला आएगा। ये जो है पॉइंट, एक ठो ये पॉइंट आ गया, यहाँ पर एक ठो पॉइंट आ गया, फिर ये पॉइंट आ गया, फिर ये पॉइंट आ गया, फिर ये पॉइंट आ गया, फिर ये, फिर ये। तो यहाँ पर जो है <clears throat> यहाँ से आपको जीरो से कहीं लेना है तो ये ऐसे लग दीजिए, तो यहाँ से ये, फिर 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 ये, फिर ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। ये वाला जो रहेगा ना, ये वाला इसका भी मिड पॉइंट पे देना है, माने यहाँ पर मिड पॉइंट पे लाना है और इसका भी मिड पॉइंट पे लाना है। माने ये जो मिड पॉइंट है, माने इसके बाद जो रहेगा, मतलब ये जो मिड पॉइंट है यहाँ पर भी मिड पॉइंट में ये कट करना चाहिए, माने ये जीरो आ जाएगा, ठीक है। जीरो से स्टार्ट हो रहा है, ये भी खत्म हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपका हिस्टोग्राम, आपका पॉलीगॉन हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट करते हैं।
इसमें बोला है फैक्टराइज, इसको फैक्टराइजेशन करने के लिए बोल रहा है, तो फैक्टराइज करते हैं। ये पहले जो इंफॉर्मेशन दिया है इसमें माइनस दिया है, तो इसको सिक्स का स्क्वायर फिर वाई सिक्स का स्क्वायर कर लेते हैं, तो a plus b a minus b आ जाएगा। तो ये आ गया प्लस और ये माइनस। प्लस को अगर करते हैं ये a cube plus b cube format में कर रहे हैं, तो ये स्क्वायर का क्यूब हो गया प्लस स्क्वायर का क्यूब हो गया। और ये जो है ये पहले एक बार क्यूब नहीं करके ये पहले एक बार स्क्वायर का फॉर्मेट में कर लेते हैं, क्यूब का स्क्वायर वाई क्यूब का square, a plus b a minus b करेंगे तो जल्दी हो जाएगा। अगर स्क्वायर का क्यूब करेंगे तो वो लास्ट में जो दो ठो आता है माने इनटू में, वो में उसमें कुछ माने आपका टाइम लगेगा करने में और कुछ नहीं। तो पहले जितना हो सके a square minus b square में जितना छोटा हो सके कर लेने के बाद क्यूब जब आएगा तब क्यूब का फॉर्मूला में यूज़ करेंगे। तो ये वाला माइनस में नहीं है इसीलिए ये डायरेक्ट क्यूब कर लिया, ठीक है। तो ये आ जाएगा A plus B A square minus A B plus B square B four, मतलब वाई क्यूब। माने आप लोगों का फॉर्मूला जानना चाहिए ठीक ठाक। A plus a cube plus b cube का फॉर्मूला है ए प्लस बी, जब फैक्टराइजेशन करेंगे तब ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, लेकिन दूसरा टाइम में इसका दूसरा एक तो फॉर्मूला होता है a cube plus b cube का a plus b whole cube minus three a b a plus b, ये यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। फैक्टराइजेशन जब होता है तब इनटू यूज़ करना पड़ता है, तो ये इनटू में है तो ये इसका फॉर्मूला अभी ये यूज़ करेंगे। फिर a cube minus b cube में भी ये माइनस यूज़ करेंगे, a square plus a b plus b square ये यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये वाला दूसरा जगह यूज़ करना पड़ता है, जब कोई प्रूफ रहता है तब यूज़ होना है, लेकिन फैक्टराइजेशन में यही यूज़ करेंगे। और एक तो a square minus b square यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं तो a plus b a minus b, ठीक है, ये दोनों फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ कर रहा है। तो ये वाला a a square plus b square formula में यूज़ किया। अच्छा, यहाँ पर जो है इसको क्या आ जाएगा, x cube plus y cube और x cube minus y cube, a plus b a minus b. यहाँ पर जो है रहने दीजिए ये वाला x to the power four minus x square y square plus y four, और इधर हो रहा है ये भी दोनों फॉर्मूला है, यहाँ पर जैसे लिखे हैं ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला, ठीक है। तो देखिए क्या हो रहा है, x plus y x square minus x y plus y square, और ये वाला क्या आ जाएगा x minus y x square plus x y plus y square, ये वाला आपका आंसर हो गया, ये वाला टोटल इसका आंसर है, ठीक है, ये वाला।
ठीक है। अच्छा, ये सेक्शन ख़त्म हो गया, दूसरा सेक्शन जितना जल्दी हो सके करेंगे। Okay, thank you.